डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट।
तारीख दस दिसंबर दो हज़ार नौ को प्रथम अपीलार्थी के साथ हुआ था। फुल स्टॉप। विवाह के कुछ दिनों के पश्चात अपीलार्थियों ने, जो उसकी मृतक पुत्री का पति, ससुर और सास है, उसे दहेज के लिए तंग करना आरंभ कर दिया। फुल स्टॉप। लगभग एक माह पहले उसकी पुत्री और दामाद उसके घर आए और वहाँ दो दिन रहे। फुल स्टॉप। इन दोनों दिन उसके दामाद अर्थात प्रथम अपीलार्थी ने उससे उसके पुत्रों और पुत्रों की पत्नियों से मकान का निर्माण करने के लिए दस से पंद्रह दिन के भीतर दस लाख रुपए की राशि देने की मांग की। फुल स्टॉप। द्वितीय प्रत्यार्थी ने अपनी असमर्थता व्यक्त की। फुल स्टॉप। उसके पश्चात अपनी पुत्री के आंसू देखकर, जिसने यह कहा था कि उसके माता-पिता को अवश्य यह रकम दे दी जानी चाहिए, अन्यथा वे उसे मार डालेंगे, उसे सांत्वना देकर भेज दिया गया। फुल स्टॉप। उसके पश्चात उसकी पुत्री ने अभिकथित रूप से उसे, उसके परिवार को और उसके नातेदारों को फ़ोन किया और उन्हें यह सूचित किया कि उसका पति, सास और ससुर धन लाने के लिए उसे यातना दे रहे हैं और उसे आत्महत्या करने के लिए उकसा रहे हैं। तारीख तेईस जनवरी दो हज़ार ग्यारह को लगभग नौ बजकर तीस बजे पूर्वाह्न में उसे अपनी पुत्री से फ़ोन कॉल प्राप्त हुई कि वह हरिद्वार आ जाए, अन्यथा वे आज ही उसे मार डालेंगे फुल स्टॉप इसलिए वे वहां गए फुल स्टॉप पुत्री का शव उनके द्वारा विवाह में दी गई कार में पाया फुल स्टॉप पुत्री की मृत्यु विष देकर की गई थी और अपीलार्थी उत्तरदायी है फुल स्टॉप पैरा आरोप पत्र में अन्य बातों के साथ साथ यह उल्लेख किया गया कि अन्वेषण और साक्ष्यों द्वारा दिए गए साक्ष्य तथा घटनास्थल से की गई सामग्री की बरामदगी के आधार पर, जिसमें मृतका की उल्टी अंतर्विष्ट है और उसे अभियुक्तों द्वारा साफ कर दिया गया था, धारा 304 ख के अधीन अपराध साबित होता है फुल स्टॉप पैरा विचारण न्यायालय के समक्ष अभियोजन पक्ष ने 11 साक्ष्यों की परीक्षा की फुल स्टॉप अपीलार्थियों ने चार साक्ष्यों प्रतिसाक्षी एक से प्रतिसाक्षी चार की परीक्षा कराई फुल स्टॉप न्यायालयिक प्रयोगशाला की रिपोर्ट सहित कई दस्तावेज प्रस्तुत किए गए फुल स्टॉप पैरा अपीलार्थी साक्षी पाँच वह डॉक्टर है जिसने मरणोत्तर परीक्षा की थी फुल स्टॉप उसने यह अभिसाक्ष्य दिया कि मृतका का शव कठोर था फुल स्टॉप मरणोत्तर परीक्षा तारीख 24 जनवरी 2011 को 11 बजे पूर्वाह्न में की गई थी फुल स्टॉप अतः घटना का समय 24 घंटे के भीतर का था फुल स्टॉप शव पर किसी क्षति का कोई चिन्ह नहीं था फुल स्टॉप सभी अंग संकुलित पाए गए थे। विसरा परिरक्षित रखा गया था फुल स्टॉप मृतका की मृत्यु संभवतः तारीख 23 जनवरी 2011 को दो बजकर तीस बजे अपराह्न से तीन बजे अपराह्न में हुई थी फुल स्टॉप समाप्त।